हाई फ्रेंट्स वेलकुम टू मैं चानल हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कीजे और चानल को सब्सक्राइब भी कीजे ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए नीचे साइड में दीए हुए बेल आइकन को भी प्रेस करें आज हम इस वीडियो में जो जानेंगे वो है खाना खाने के बाद भूल कर भी कौन से काम आपको नहीं करनी है आज मैं आपको खाना खाने के बाद के बारे में सला देना चाहते हूँ बोड़ी को सही nutrition मिले इसके लिए आप healthy और time पर खाना खाए आपकी वो गलत आदते हैं जिससे आप खाना खानी के बाद करते हैं जी हाँ खाना खानी के बाद भी हमें कुछ खास बातों के ध्यान रखना होता है तकि बोड़ी को फूरा portion मिल सके हैं खाने के बाद कुछ गलत आदोतों के कारण पासें से related problems भी पेदा हो जाती हैं आज हम आपको कुछ ऐसे बातें बता रहे हैं जिन्हें खाने के बाद करना सीहत के लिए खतरनाख साबीत हो सकता है पहली बात है चाय खाना खानी के बाद चाय का सेवन ना करे आपको बहुत से लोगों को देखा होगा जो खाना खाने के बाद चाय पीते हैं लेकिन क्या आपको पता है ये आपको हेल्थ के लिए बहुती जादा खतरनाक है इसका कोई फाइदा नहीं बलकि बहुती दुक्सान होता है जो हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता चाई की पत्कियों में जादा अमली एता होती है जो प्रोटीन के पाचन पर असर राटती है खाना खाने की तुरन बाद चाई पीने से पेट में जलन, सूजन, आधी हो सकती है इसके अलावा इस्ते पेट में अलसर भी हो सकता है इसलिए चाय और खाने के बीच कम से कम दो गंटे का फासला होना चाहिए दूतरा है नहाने की मनाही खाने के तुरन बाद नहाना तो सबस्य अधिक खाने कारक माला जाता है दरसल ऐसा करने से पेट के चारो और बलड सर्कूलेशन बढ़ जाता है और डाइजेशन भी धीमा हो जाता है खाना खानी के बाद डाइजेशन प्रोसेस शुरू हो जाता है और बोड़ी अपनी एनरजी खाने को पचाने में लगा देता है मगर खाने के तुरन बाद नहाने से ये डाइजेशन प्रोसेस गड़ बड़ा जाता है इससे खाना ठीक से डाइजेट नहीं हो पाता है बाद में है ना सोए जादातन लोगों को खाना खाने के बाद नीन आने लगती है लेकिन खाने के तुरन बाद सोना बोडी के लिए बहुत नुक्सान डायक होता है खाना खानी के बाद खाना पचने में कुछ टाइम लगता है लेकिन इसके तुरन बात सोने से Dysession System धीमा हो जाता है और खाना पचने ही पाता है ऐसे मैं कोशिच करें कि खानी के तुरन बात ना सोए नहीं तो इससे ग्यास और आतों में इंस्पेक्शन होने का खत्रा बढ़ जाएगा बलकि थोड़ी देर वाक करें ताकि बॉडी अक्टिव हो सके और आपका खाना भी पच जाए बाद में है फल खाना खाने के बाद कभी भी फल ना खाए खाने के बाद फल खाने से एसिडीटी बढ़ जाती है और ग्यास की गॉबलम हो सकती है हमेशा खाना खाने से एक घंटा पहले और खाना खाने के दो घंटे बाद ही पल खाए ये अपकचन ग्यास और सुविधाओ का अनुभव करते हैं और लास्ट में है धुम्रपान सिग्रेट पिना सियत के लिए हानिकारिक है लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि इससे खाना डाइजिस हो जाता है जो कि गलत है एक्सपर्ट की माननी तो खाना खाने के ठीक बात स्मोक करना दरसल बहुते जादा खतरना को सकता है इससे हार्ट और सास के साथ कैंसर का खतरा भी हो सकता है खाने के बाद सिग्रेट का सेवन दस सिग्रेट के बराबर होता है अगर आप भी यही गलतिया कर रहे हो तो तुरन ध्यान दे और इससे सभाने की कोशिप करे आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बता है हमारे वीडियो को लाइक और शेर करें और चानल को सब्सक्राइब भी जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग